नमस्कार, स्वागत है आपका Yogita Online classes में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। आज की इस वीडियो में हम आपके लेकर के आए sir CV Raman talent search test in sciences 2025 class 9th और class 10th के लिए model question paper. इसे आप previous years question paper भी समझ सकते हैं, क्योंकि वर्ष 2023 में पूछा गया यह ओरिजिनल क्वेश्चन है, जिसको देख करके आप समझ सकते हैं कि इस एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे इस तरह से क्वेश्चन आपको दिया रहेगा अंग्रेजी हिंदी दोनों में। तो इसमें चार विकल्प भी दिए रहते हैं और आपको सही विकल्प चुनना होता है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। दो लड़के ए और बी पूर्व पश्चिम रेखा पर एक दूसरे के सम्मुख खड़े हैं। ए गाना गा रहा है, ए और बी के बीच वायुकण है। ठीक है, ये हुआ आपका प्रश्न। उत्तर में देखते हैं क्या क्या दिया है। पूर्व पश्चिम दिशा में कंपन करते हैं, ऊर्ध्वाधर रेखा के अनुदिश कंपन करते हैं, उत्तर दक्षिण दिशा में कंपन करते हैं, कंपन नहीं करते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो सकता है? इस तरह के लॉजिकल क्वेश्चंस इस एग्जाम में आते हैं। इसका कोई फिक्स सिलेबस होता नहीं है। इसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आते हैं, तो आपको अच्छी तरीका से क्वेश्चन को पढ़ के समझना है, फिर उत्तर देना है। देखिए क्या कह रहा है, ए और बी है, ए है और बी है, ये पूरब पश्चिम एक दूसरे के क्या है, सम्मुख, मतलब आमने सामने खड़े हैं। ए क्या कर रहा है, गाना गा रहा है, तो गाना गा रहा है तो कह रहा है ए और बी के बीच वायुकण है। तो इसमें आप जानते हैं कि जो हवा होता है, हवा के माध्यम से ही हमारा आवाज़ जो होता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है, माध्यम हवा होता है। तो अगर ए गाना गा रहा है, बी उसको सुन रहा है, तो इसके बीच में क्या होगा, ये आवाज़ जा रहा है तो वायु भी कंपन करेगा, इसके माध्यम से यहाँ तक पहुंचेगा वायु के माध्यम से। तो पूर्व पश्चिम दिशा में क्या करेगा, वायु जो है यहाँ पे कंपन करेगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही होगा। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन देंगे। दूसरा प्रश्न देखिए, कह रहा है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के बीच का अंतर सकारात्मक है। तो किसमें इस तरह से सकारात्मक है? हाइड्रोजन परमाणु में, ड्यूटेरियम परमाणु में, ट्रिटियम परमाणु में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीसरा। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस की तैयारी आप कर सकते हैं जो भी आपके क्लास में चैप्टर है। तीसरा प्रश्न है, गुणसूत्र बने होते हैं। देखिए कुछ क्वेश्चन लॉजिकल होते हैं जिसमें आपको दिमाग लगाने की जरूरत पड़ती है, और कुछ क्वेश्चंस आपको याद करेंगे तो उससे आपको आ जाएगा एग्जाम में। तो गुणसूत्र बने होते हैं, ऑप्शन में दिया है डीएनए, प्रोटीन, प्रोटीन, उसके बाद डीएनए और प्रोटीन, आरएनए। तो किसके बने होते हैं? तो यहाँ पे तीसरा विकल्प क्या है इसका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, कोलाइडी कण का आकार होता है, कोलाइडी कण का आकार होता है, तो ये बहुत छोटा इसका आकार होता है, तो इसको कह सकते हैं प्रकाश तरंग दैर्ध्य के समान। ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए किस तरह से यहाँ पे दिया है, पानी के अंदर एक बिंदु एक प्लास्टिक की गेंद छोड़ी जाती है, ठीक है, और पानी की सतह पर आ जाता है। इस पर पृथ्वी द्वारा किया गया कार्य W1 तथा जल द्वारा किया गया कार्य W2 है, तब क्या होगा? W1 नकारात्मक है, W2 धनात्मक है, है ना, W2 का मान W1 के मान से अधिक है। उपरोक्त सभी कथन सही है। तो यहाँ पे देखिए ये नकारात्मक तो हो ही नहीं सकता है, तो ये, ये जो होता है धनात्मक होता है ना, ये क्या होता है? धनात्मक होता है। तो दूसरा वाला ऑप्शन इसका सही है। ठीक है, ये क्या हो जाएगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही है। तो इस तरह से आपको प्रश्न पूछे आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, 400 ग्राम और 600 ग्राम द्रव्यमान की दो मिट्टी की गेंदें ए और बी ऊपर फेंकी जाती है। वे हवा में तब टकराते हैं जब उनका वेग क्रमशः 30 मीटर और 30 मीटर प्रति सेकंड और 20 मीटर प्रति सेकंड क्षैतिज और विपरीत होता है। वे एक साथ आबद्ध हो जाते हैं। संयुक्त द्रव्यमान कैसे पथ का अनुपालन करेगा? लंबवत नीचे सीधा रास्ता, लंबवत ऊपर सीधा रास्ता, क्षैतिज पथ जमीन पर आने के लिए घुमावदार रास्ता। अब देखिए कोई गेंद यहाँ पे हम फेंकते हैं ऊपर, यहाँ पे मान लीजिए टकरा जाता है, उसके बाद ये क्या करेगा? गेंद टकरा जाने के बाद ये आबद्ध हो गया तो ये नीचे ही गिरेगा, है ना। और जब भी नीचे गिरेगा तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण वो सीधा नीचा गिरेगा, है ना। तो यहाँ पे दिया है लंबवत सीधा नीचे का रास्ता, तो ऑप्शन एक में दिया है, तो ऑप्शन एक इसका सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, एम द्रव्यमान की एक छोटी सी गेंद शुरू में एक समान मोटाई के केक के ऊपर ऊंचाई एच पर आराम की स्थिति में होती है। किसी क्षण कण स्वतंत्र रूप से गिरता है, केक की सतह को छूता है, फिर उसमें इतनी अस्थिर दर से प्रवेश करता है कि जमीन पर पहुंचने पर उसकी गति शून्य हो जाती है। केक की सतह को छूते ही गेंद की गति और केक के अंदर उसकी मंदता क्रमशः होती है, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, लेकिन यह क्वेश्चन हमें समझ में नहीं आ रहा है कि सही आंसर इसका क्या होगा। अगर आपको यह क्वेश्चन समझ में आया तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मुख्य क्वांटम संख्या n वाले एक कोश में कोश कक्षकों की कुल संख्या है, ये होता है एन स्क्वायर, लेकिन एन स्क्वायर इसमें ऑप्शन में दिया नहीं है। तो अब आप बता सकते हैं कि इसमें कौन सा सही आंसर हो सकता है। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया हो तो। हमें जो समझ में आ रहा है वो हम बताते जा रहे हैं। अगला प्रश्न है, रेनवियर के नोड्स पाए जाते हैं, ठीक है, रेनवियर के नोड्स पाए जाते हैं, तो ये तंत्रिका कोशिका में होता है, तो तीसरा ऑप्शन इसका सही है। अगला प्रश्न देखिए, एक दोलनशील लोलक के बॉब को धागे द्वारा शक्ति की आपूर्ति की जाती है, तो इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो इसका सही है, उच्चतम स्थान पर अधिकतम।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह लेते हैं। हृदय की मांसपेशियों के बारे में निम्नलिखित में से एक सत्य नहीं है। क्या सत्य नहीं है? हृदय की मांसपेशियों को हम नियंत्रित नहीं कर सकते, हैं ना, तो ये पहला ऑप्शन सही होगा इसका। अगला देखते हैं, यहाँ देखिए, यदि प्लस को माइनस, माइनस को गुना भाग का अर्थ प्लस और गुना का अर्थ भाग हो तब। देखिए ये रीजनिंग पूछा गया यहाँ पे, तो इसको यहाँ पे थोड़ा सा इसमें मिस्टेक कर दिया। यहाँ पे 10 और 5 के बीच में स्टार का चिन्ह लगा दिया और स्टार का मतलब कुछ बताया नहीं है, तो इसलिए यह सवाल नहीं बन पा रहा है। अगर आप इसको बना सकते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। एक समतल दर्पण पर एक ऊर्ध्वाधर दीवार पर स्थापित किया गया है। इसमें एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर काला टेप चिपका हुआ जो कि चार बराबर भागों में विभाजित करता है। उसके सामने खड़ा आदमी देखेगा, है ना। तो समतल दर्पण है, इसमें चार इस भाग में करेंगे तो आदमी का कितना फोटो दिखाई देगा, चार फोटो दिखाई देगा, है ना। ऑप्शन नंबर चार इसका सही है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। दो बेलनाकार पानी की बोतलें ए और बी एक ही ऊंचाई की लेकिन अलग-अलग व्यास के हैं। बोतल ए में एक लीटर पानी भरा जा सकता है जबकि बोतल बी में दो लीटर पानी भरा जा सकता है। वे अपनी पूरी क्षमता से भरे होते हैं, तो बोतल के आधार पर पानी के दबाव होता है। तो जिसमें ज़्यादा पानी होगा उसमें ज़्यादा दबाव होगा, है ना। तो इसका मतलब है इसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, बी में अधिक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। एक व्यक्ति दर्पण में अपना प्रतिबिंब उल्टा देखता है, यदि वह दर्पण को अपने से दूर ले जाए तो प्रतिबिंब का आकार बदल जाएगा, है ना। तो अवतल दर्पण में उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देता है, तो इसमें क्या हो जाएगा, आकार बढ़ जाएगा ना, ये हो जाएगा बढ़ सक बढ़ जाता है। ऑप्शन नंबर एक सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। न्यूटन से पहले कई लोगों ने सेब के पेड़ों से गिरते हुए सेबों को देखा था, लेकिन वे क्यों गिरते हैं इसकी व्याख्या आइजैक न्यूटन ने सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण के नियम पर आधार पर की थी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्थिति का सबसे अच्छा वर्णन करता है? गुरुत्वाकर्षण बल केवल सेब पर कार्य करता है, सेब पृथ्वी की सतह की ओर आकर्षित होता है, पृथ्वी और सेब दोनों एक दूसरे के प्रति समान आकर्षण बल का अनुभव करते हैं। और चौथा ऑप्शन दिया है, सेब पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण गिरता है, केवल एक कथन से ये तीन बेतुका है। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार, है ना। सेब क्यों गिरता है, गुरुत्वाकर्षण के कारण, और तीन तो बेतुका है कि दोनों बराबर लगाएगा बल। दो या दो से अधिक फसलों को एक निश्चित पैटर्न में उगाने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, मिश्रित फसल बोलते हैं। तीसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा जैविक खेती में शामिल नहीं है? तो रासायनिक उर्वरक जो है जैविक खेती में प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न लेते हैं, एक आदमी ध्वनि एस वन उत्पन्न करके झगड़ा करता है और एस टू ध्वनि उत्पन्न करके अपने मित्र से बात करता है, दोनों ध्वनियाँ अलग अलग है, तो झगड़ा करेगा तो ज़्यादा आवाज़ निकलेगा, तो उसमें आवृत्ति और आयाम में क्या होगा, दोनों ज़्यादा होगा, तो ऑप्शन नंबर तीसरा इसका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, सूर्य के सापेक्ष पृथ्वी का वेग बदलता है, मूल्य और दिशा दोनों में, तीसरा ऑप्शन इसका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, लकड़ी का एक गुटका अपने आयतन का तीन बटा आठ भाग पानी के ऊपर रखते हुए पानी पर तैरता है। अब इसे सापेक्षिक घनत्व एक दशमलव एक दो के नमक के घोल में तैराया जाता है। इसके आयतन का अंश जो नमक के घोल के ऊपर रहता है डैश है। तो इसका उत्तर आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। अगला देखते हैं, गुरुत्वाकर्षण पतन एक खगोलीय वस्तु को अपने गुरुत्वाकर्षण के तहत संकुचन या पदार्थ को गुरुत्वाकर्षण के केंद्र को खींचता है। न्यूट्रॉन तारा एक निश्चित विशाल के ढहे हुए कोर का उदाहरण है। 10 किलोमीटर त्रिज्या वाले एक न्यूट्रॉन तारे का द्रव्यमान एक दशमलव पाँच मिलियन है। न्यूट्रॉन तारे, यहाँ पे एम का मतलब, चलिए न्यूट्रॉन तारे के सतह पर गुरुत्वाकर्षण, चलिए तो हमें नहीं बन रहा है, आपको अगर बनता है तो जरूर लिखिएगा। तो इसी तरह से सवाल सब पूछे जाते हैं, है ना। एक क्वेश्चन यहाँ पे और है, एक खेत में मुर्गियां, गाय और बैल है, उसकी देखभाल के लिए रखवाले होते हैं। पैरों से उनहत्तर सिर कम है। गायों और मुर्गियों की संख्या समान है। प्रति दस पक्षियों और मवेशियों पर एक रखवाला है। मुर्गियों और गायों और बैलों और उसके रखवालों की कुल संख्या पचास से अधिक नहीं है। कितनी गाय है? तो कुछ इस तरह के सवाल वाला क्वेश्चन है, कुछ लॉजिकल क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन अगर आप याद करेंगे तो परीक्षा में आ भी सकता है। तो इसी तरह से मिला जुला करके पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभिव्यक्ति का निम्नलिखित में से कौन सा तरीका तापमान से स्वतंत्र है? तो ये होता है मोलरिटी, ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। इस तरह से 25 क्वेश्चन आपको टोटल पूछे जाएंगे। चार नंबर रहता है प्रत्येक क्वेश्चन में, एक सौ अंक का एग्जाम होगा। अगर आप सही उत्तर देते हैं तो चार अंक मिलेगा, गलत उत्तर देने पे जीरो दशमलव दो पाँच अंक कटता भी है, यानी इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होता है। और तो इसलिए आप सोच समझ करके प्रश्नों का उत्तर देंगे। ऑनलाइन एग्जाम होगा, एग्जाम देना आपको मोबाइल या लैपटॉप लेकर के जाना होगा सेंटर पे। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।